क्या आप भी चाहते हैं कि आपकी skin बिल्कुल स्मूथ रहे, क्रिस्टल क्लियर रहे, चेहरे पे झाइयाँ ना हो, पिगमेंटेशन ना हो, रिंकल्स ना पड़े? आप हमेशा अपने आप को जवान बनाए रखना चाहते हैं। ये पता हर लड़की की ख्वाहिश होती है, हर औरत की ख्वाहिश होती है कि वो खूबसूरत दिखे, लेकिन उसके लिए ज़रूरी होता है अपने कुछ स्पेशल skin care routine. शायद हो सकता है आप उनको फॉलो ना करते हो, अगर फॉलो करते तो ये जितनी तरह की प्रॉब्लम्स हैं ये आपको ना होती। लेकिन उसी में मैं कुछ छोटी-छोटी चीज़ें और बहुत ही बेसिक और अच्छी चीज़ें लाई हूँ कि यहाँ मैं आपको कुछ ये नहीं बताऊंगी कि आपको पैक लगाना है, ये ये करना है, वो करना है, लेकिन अगर अपनी रूटीन में आप इन चेंजेस को ले आए और डेली करने लगे तो आप खुद देखेंगे कि आपकी skin ग्लो करती है। क्योंकि अक्सर होता है जब मैं बाहर निकलती हूँ मुझसे पूछा जाता है कि आप अपनी skin की देखभाल कैसे करती हैं, आप कैसे यंग लगती हैं तीन तीन बच्चे होने के बाद भी। उसकी यही वजह है क्योंकि मैं अपनी हेल्थ का, अपनी फिटनेस का, अपनी skin का ध्यान रखती हूँ। तो वही मैं कुछ टिप्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिसको फॉलो करके आप भी बने रह सकते हैं हमेशा young. So guys, welcome to my channel. मैं हूं kanchan, आप देख रहे हैं care with Kanchan. So let's get started. और जो मैं पर डे करती हूँ वो है सुबह उठ के गुनगुना पानी। मैं दो ग्लास कम से कम गुनगुना पानी पीती हूँ। अगर आप उससे ज़्यादा पी सकते हैं, दो से तीन ग्लास गुनगुना पानी पीजिए। और हो सके तो मैं डालती हूँ नींबू और शहद, क्योंकि वो मेरी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करता है, मेरी skin को ग्लोइंग बनाता है और मेरे, मेरी जो ऑयली skin है उसकी जो पिंपल्स और एक्ने हैं उसको आने से रोकता है और साथ ही मुझे एनर्जी भी देता है। अगर आप चाहते हैं डिटॉक्स वाटर, कोई किसी भी तरह का डिटॉक्स वाटर, चाहे आप उसमें जिंजर ऐड कीजिए, चाहे आप उसमें तुलसी ऐड कीजिए, चाहे उसमें आप मिंट ऐड कीजिए, it's totally up to you. आप क्या पसंद करते हैं, किस तरह का पानी पीना चाहते हैं, आप वो ले सकते हैं। बट मॉर्निंग में खाली पेट आपको काम यही करना है कि आपको जो है पानी पीना। पानी का skin की ग्लो से क्या संबंध है? जी हाँ, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो बहुत ही अच्छा कनेक्शन है, बहुत ही तगड़ा कनेक्शन है। वो क्या? क्योंकि जब आप पानी पीते हैं तो आपके जो कॉन्स्टिपेशन है, आपका पेट जो है अच्छे से साफ हो जाता है। और जिनको, जिनका पेट साफ नहीं होता है उनकी जो skin प्रॉब्लम है, जैसे एक्ने और पिंपल्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है या पिगमेंटेशन हो जाता है, तो इसलिए पेट का साफ होना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए जो है आप सुबह उठ के मॉर्निंग में दो से तीन ग्लास पानी पी। अच्छा, आपने पानी पी लिया, आ, फिर ये होता है कि बीइंग अ हाउस वाइफ घर की साफ सफाई, दुनिया भर के काम, लेकिन जब भी आप नहाने जाते हैं तो अपनी skin को सी टी एम से प्रेप कीजिए। अब आप सोच रहे होंगे सी टी एम क्या है, अपनी बहुत सारी वीडियोस में बता चुकी हूँ, लेकिन मैं दोबारा बता देती हूँ। सी टी एम फर्स्ट है क्लीजिंग, सेकंड Toning and third moisturising. अगर आप ऐसा करते हैं, क्लीजिंग करने से क्या होता है, आपकी जो जितनी भी डस्ट एंड डर्ट है आपकी जो स्किन में एक्यूमुलेट होती रहती है, अगर आप नहीं करते हैं तो आप उसको कर सकते हैं। अगर आप कोई D I Y face wash use कर रहे हैं तो आप उसको कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आप कोई किसी भी ब्रांड का जो आपको सूट कर रहा है आप उसको कर रहे हैं तो आप उसको करती रहिए। अगर आपको सूट कर रहा है तो उसको कंटिन्यू कीजिए, लेकिन आपकी स्किन को क्लीन, अपनी स्किन को क्लीन रखना बहुत ज़रूरी है। सेकंड है टोनिंग। अब आप सोच रहे होंगे टोनर की क्या ज़रूरत है भाई, फेस चेहरा हमारा साफ तो हो गया, लेकिन टोनिंग की बहुत ज़रूरत है। जैसे जैसे एज बढ़ती है हमारे जो पोर्स हैं वो ओपन होने लगते हैं। उन्हीं पोर्स को श्रिंक करने के लिए, मतलब वो पोर्स हमारे वाइडन अप ना लगे, बड़े ना लगे, तो उनको श्रिंक करने के लिए बहुत ज़रूरी है टोनिंग। टोनिंग करने से हमारी स्किन टाइट होती है और अगर बाई चांस कुछ आपके रेजिड्यू रह गए हैं क्लीजिंग करने के बाद आपकी स्किन पर, उसको वो क्लीन अप कर देते हैं। टोनिंग के लिए कोई अल्कोहलिक यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो एक बेसिक सा है रोज़ वाटर। रोज़ वाटर से आप टोनिंग कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं उसके भी। तीसरा है मॉइस्चराइजिंग। जब हमने फेस वॉश कर लिया, टोनिंग कर ली, तो मॉइस्चराइज़र बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मॉइस्चराइज़र है जो अगर आ, कुछ फेस वॉश इतने हार्श होते हैं कि आपकी स्किन से पूरा मॉइस्चर खींच लेते हैं, तो आप अल्कोहलिक टोनर यूज़ कर रहे हैं तो उससे अपनी हमारी स्किन जो है वो ड्राई भी होती है। मॉइस्चराइज़र लगाने से जो है वो हमारी स्किन का जो मॉइस्चर है वो बैलेंस हो जाता है, तो इसलिए जो है टोनिंग के बाद मॉइस्चराइज़र लगाना चाहिए। अच्छा, उसके बाद है मतलब ये तीन स्टेप जो है वो है कि मॉर्निंग और आपको इवनिंग में करने हैं, लेकिन जो लास्ट स्टेप है फोर्थ, वो ये है सनस्क्रीन। अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं या फिर घर के अंदर भी हैं और आपको पर डे मॉर्निंग में आपको सनस्क्रीन यूज़ करनी है और वो आपको अपनी स्किन के अकॉर्डिंग, की स्किन ऑयली है तो आपको जेल बेस्ड सनस्क्रीन यूज़ करनी है।
अगर आप यूज़ करनी
अगर आपकी स्किन ड्राई है तो मॉइस्चर बेस्ड सनस्क्रीन यूज़ करनी है और अगर आपकी स्किन नॉर्मल है तो आपको क्रीम बेस्ड सनस्क्रीन यूज़ करनी है, क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप अपनी स्किन टाइप को पहचानें और उसके बाद कोई प्रोडक्ट यूज़ करें। इतनी ज़्यादा सनस्ट्रोक और हीट वेव्स हैं कि आपको सनस्क्रीन लगाना मस्ट है और आपको जो भी मेकअप करना है इसके बाद ही कीजिए। Next, hydration. Hydration is the key for your beautiful skin. तो आप अपनी स्किन को हाइड्रेट रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए, कम से कम आठ से दस ग्लास पानी पर डे पीजिए, जिससे आपकी बॉडी हाइड्रेट रहे। आप इससे, इसके देखो कितने सारे फायदे हैं, आपकी बॉडी भी डिटॉक्सीफाई हो जाती है, आपकी स्किन भी ग्लो करती है। आप आ, पानी पीने से आपका पेट साफ रहता है, आप पानी पीने से आपकी स्किन का जो मॉइस्चर है वो मेंटेन रहता है। अगर चाहें तो कोकोनट वाटर भी पी सकते हैं। कोकोनट वाटर तो बहुत ही अच्छा होता है आपकी आंखों के लिए, आपके बालों के लिए। और अच्छा, एक चीज़ है, स्किन ड्राई है सपोज, और हम ऊपर से कितना भी मॉइस्चर करते रहें, कितना भी मॉइस्चराइजर लगाते रहें, कितनी भी क्रीम लगाते रहें, तो उसका इतना फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि ज़रूरत होती है हमें अंदर से हील करने की।
आपने देखा होगा कुछ लोगों की skin ईची होती है, ड्राई होती है, फ्लेकी होती है, वो ड्राई skin की वजह से ही होती है। वो ऊपर तो लगाते रहेंगे, कहते भी हैं कि हम लगाते हैं सब कुछ, तब भी कुछ नहीं होता, लेकिन उनकी बॉडी में हाइड्रेशन की कमी होती है। अगर वो ज़्यादा पानी पीना शुरू कर दें और अपनी डाइट में कोकोनट वाटर को शामिल कर लें तो उनकी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। ये मेरा अपने घर का पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसीलिए मैं आपसे ये चीज़ शेयर कर रही हूँ। आप जब भी कभी बाहर जाते हैं, बाहर मेकअप करके, बिना मेकअप के भी, उसके बाद आप जब घर पे आते हैं और घर पर आने के बाद आप अपनी skin को क्लीन कर लेते हैं और आप जैसे एक बार फेस वॉश किया एंड that's all, लेकिन कई बार क्या होता है कि एक बार में हमारे जो skin है वो क्लीन नहीं होती है और आप इसको चेक भी कर सकते हैं। थोड़ा सी कॉटन लीजिए, चाहे उस पर एलोवेरा जेल डालिए या फिर जो है आप उस पर थोड़ा सा रोज़ वाटर डालिए और उसके बाद अपनी skin को ऐसे वाइप करके देखिए और आप देखेंगे अगर उसमें कोई रेजिड्यू है, इसका मतलब आपकी skin साफ नहीं हुई है। तो इसके लिए ज़रूरी है जब आप रात में बेड पर जा रहे हैं सोने के लिए तो अपनी skin को डबल क्लींस कीजिए और अगर आपने मेकअप कर रखा है तो तब तक क्लींस कीजिए जब तक आपके मेकअप का कोई भी रेजिड्यू आपकी skin पर है। और ये आपको कॉटन से ही पता चलेगा। कॉटन से जब आप वाइप करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी skin क्लियर क्लीन हुई कि नहीं हुई है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो मुझे लगता है कि सर ये लोग गलती करते हैं कि बिना skin को प्रॉपर साफ़ किए हुए, अच्छे से साफ़ किए हुए जो है सो जाते हैं, उसकी वजह से जो है हमें एक्ने और पिंपल्स की प्रॉब्लम हो जाती है और भी अलग अलग टाइप के skin वालों को अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम हो सकती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फाइंड your skin type. जैसे सपोज मैंने आपको कोई प्रोडक्ट बताया और उसके बाद जो है आप अगर बोलते हैं कि आ, ये प्रोडक्ट हमको सूट नहीं किया है, तो देखिए यहाँ मैं एक बात बताना चाहूँगी कि सबकी skin टाइप अलग अलग होती है। देखिए चार टाइप की skin होती हैं, oily, dry, normal and sensitive. आपकी skin जिस टाइप की है आप उसी टाइप के प्रोडक्ट यूज़ कीजिए और हर आ, हर टाइप के प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल हैं आपकी skin टाइप के अकॉर्डिंग। ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने प्रोडक्ट अपने skin टाइप के अकॉर्डिंग ही लीजिए, वरना आपको अलग अलग टाइप की प्रॉब्लम हो सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है, जब भी आप घर से बाहर निकलें धूप में तो जो है हमेशा हैट का यूज़ कीजिए और गोगल्स का यूज़ कीजिए, क्योंकि मेरे ही इस बार जो मेरा क्या हुआ है कि मैं थोड़ा सा केयरलेसनेस रही और मैं आ, मैं स्कूल जाती थी तो मैंने क्या किया कि ऐसे ही चली जाती थी। उसका नतीजा ये हुआ कि मेरी जो आंखें हैं वो लाल रहने लगी। जब मैंने गोगल्स लगाने शुरू करे तब तब धीरे धीरे ये प्रॉब्लम ख़त्म हुई। तो ये केवल मैं एग्जांपल इसलिए दे रही हूँ कि आपके साथ भी इस तरह की कोई समस्या हो सकती है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, बेसिक सी चीज़ें हैं जिनको आप अपनी लाइफ स्टाइल में, अपने रूटीन में शामिल कर सकते हैं, जिससे जो है आप समर हीट वेव से बच सकते हैं। जब skin केयर की बात होती है तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है अपने skin को एक्सफोलिएट करना। वीक में कम से कम एक या दो बार अपनी skin को एक्सफोलिएट ज़रूर करें, जिससे जो है जितनी भी आपकी जितने वाइट हेड और ब्लैक हेड हैं वो क्लीन हो जाएं और इससे आपकी skin भी क्लीन लगती है और यही जो वाइट हेड्स हैं वो आगे चल के पिंपल या एक्ने का रूप ले लेते हैं। तो इसलिए जो है उस उस प्रॉब्लम से बचने के लिए पहले ही अपनी skin को अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए। लास्ट है वो ये है कि अगर आप वर्किंग लेडी हैं या फिर आप कॉलेज गोइंग है या फिर आप घर में भी रहती हैं अगर, तो इतनी ज़्यादा हीट वेव जो चल रही है और आपकी skin को जो सन डैमेज हो रहा है उससे बचने के लिए कम से कम हफ्ते में एक से दो बार कोई भी फेस पैक लगाइए, क्योंकि आपकी skin के टिश्यू जो है वो रिलैक्स हो जाते हैं, skin को नरिशमेंट मिल जाता है। तो, तो कोई भी फेस पैक आप अपनी पसंद का लगा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको एक लाइक कर दीजिए, subscribe कीजिए चैनल और share कीजिए इसको अपने फ्रेंड्स के साथ सोशल मीडिया पर। And bye bye.